हाब छाल चल रहा है, मैं यह साथ है, मैंने वीडियो के साथ आगया तो चलाए हूँ, एक लाओ एक लूजोर में वैनस ओर आयए, उजाने की साथ के लिए, वैसेहिसमें पछाएऊ लूज है, रहे सब recent karma. चलो चलते हैं ग्रें यह वल्ल॑ का बहुत कुछ में खेली चुका हूं मैं इसमें बर्डी भी खेलता हूं मैं तुम्हारा बर्डी खेलता हूंcoin किल में कईका है इसके चलते हैं सील्ड मिलता है और तुम फाइट में कुछ के डेसर डेमेज कर सकते हो लेकिन मैं सोचा कि भाई पर्डी को हटा कि उसके जगा कुछ नया चीज खेलता हूं तो इसमें मैं रेपिट फायर स्काफ कहल रहा हूं क्योंकि वेनस्वर यह व्ला बिल्ड में बहुत अच्छा लेनर है देखते हूं लेवल 4 में बढ़ा हो जाएगा तो हलों को लेन में डिफ नहीं पढ़ना चाहिए और यहां पर सेंटर में लिया डॉल उसके बाद भाई यह साइथर साइथर से बच करना पड़ेगा तोड़ा लगबक मारी दिया हो इसको लग रहा है इसक लेने से अच्छा है कि मैं लेलू कर गया यहां पर मैं ना इंटेल को फिर बुलाता हूं कि भाई लेवल 4 हो जाके पीछे वाला करके देखो इसको हम बार बार गेदर कर रहें लेकिन यह बंदा आता नहीं है सोलो क्यू वाले प्लेयर को समझ में नहीं आता है क्या हो रहा है करके मैं उसे बुला रहा था अगर वह लेवल 4 हो जाता तो ज्यादा रहता लेकिन वह आया नहीं कोई बात नहीं अब हम लोग को कुछ करना पड़ेगा और यह देखो इलों का भी जंगल उपर आया हम पड़े निंचा से थोड़े रहा परेगा दे गरे नियंजा मेरें पीचे बड़ा हktor अर मरजा मरजा मर्जा अर्य यार अर्यार वी कोमाल नहीं uh, पहला पार मार रहा ह neutrality इस्टना खराब नहीं सोलोड जैंगल ले रहा लेकिन इत्तक्र शेंまだ नहीं वàiवा princesος में निया रह लेना कोई बात नहीं बनता है समझाए इसलिए को यह फालतु प्लेता इसलिए मैं आ गया बफ लेने के लिए उसके बद चलो हम सेंटर का फाम लेता है जतना भी फाम लेने और यहां पर देखो साइथर से वन वी वन ने सकूंगा भाई उसका स्टार्टिंग डैमेज बहुत अब लेवल सेवन के नजदीग पोश्च गया सेकेंड रहता है तुम्हारा भाई पावर स्पाइक इसका लेवल सेवन में लेवल सेवन होना बहुत जरूरी है वैसे लेवल सेवन में भी जो मूव आता उससे भी ज्यादा स्ट्रॉंग नहीं रहता है लेकिन कैसे भी करके काम चला लोगे तुम्हारा में पावर स्पाइक है जब इवलो होते इसका इसका सींफल बात युग वनोसर में बहुत कम जोर रहा हो गया और मेरा पैटल डान्स आगिया अब रहलों पर आगे से थोड़ खेल सकते यहां पर लगबग मरी इस है और यह मरा यहां पर नाग देने पाऊगे अभी में बहुत कम मेरा हेल्थ है अभी में आगे से नहीं खेल सकता हूं लेकिन जैसे ही इवल्व हूंगा उसके बाद तो मैं अंदर घुश के फाइट करने पाऊगा गीगा ड्रेन इतना मस्त है ना क्या बता है मैं एच्पी बढ़ाते रहता है तुम करते रहते हैं तो मेरा फोकस भी प्रोक करेंगा वो भी तिम को सर्वाइब किराएगा चीज लेकिन इसका लगबा का में चीप करी लिए लिए ता और यह बंदा से अब गरे निजह आ गया क्या ही बोले होता है चलो कोई वाद में मेरा टिममेट्स हम जब तक पीज़ी रखे था मेरा टिममेट्स लोग नीचे का रिप कर दिया रेजी स्टील को बहुत अच्छा किया और मेरा लेवल नाइन आ गया अब अब अंदर से खुसके बार-बार फाइब ले सकता हूं चलो यहां पर देखते हैं बॉल्टे वोल्टफ कोई लिया ने हमी कर लेता है कोई करेगा ने जंगल तो हम कर सकते है मेरा टिममेट्स लोग नीचे बहुत अच्छा तोड़ दिया है पेसूस बहुत ही अच्छा खेल रहा है वोलो अब यहां पर हम रेड बफ लेता है रेड को पेल रहे हैं वाई कुछ करने नहीं पाएगा अधा इतना जादा है ना कि तुम्हें घीगा ड्रेंट करके बार-बार एच्पी कमने उने देऊगे अगर लेकिन अगर तुम्हारे पास कोई हीलर रहा ना भाई हीलर तुमको मिल गया वेनासर में तो तुम कभी मरों गई में कोई करने रहा है वह लों नीचे में पुश कर रहा है सो में उपर टरब डिफेंट करते हुए फाम भी कर ले रहा हूं डेसरा और लेवल 11 भी पहुझ गया बहुत अच्छा से जतना फाम करूंगा नेक्स वाइट के लिए बहुत अच्छा रहे है मेरा अल्ट आया और विए यार देखो मेरे उपर भाई हमको फ्लाई का ड़्येज पड़ाई क्लिएburg Alma लेकिन देख रोमेह एकले उपनदा को वाया मेरे घुट रहते तो में काव बूल भाई सब को कर डिए ता लेकिन कही पोले मेरी चलते नीचे तरफ देखो नीचे मेरे बेजिय आ रहा भी कर सकते हैं सो मैं उतना डिपरस बहुत ही जादा उस पोकेमोन करते हैं पूरा ड्रेक्ट नगेस इंक्रीस करता है तो रीजिले की बहुत इजी डिफेंट लेह चलता हूं बिशे आथे आफ राणिे और में जूकं ृप चलता हूं जसी कर सकते हैं कोई कर दो सब्सक्राइब देथा हुद जहां चलता हुद अच्छा है जा बहुत कम हुदे केलेंगे लेकिन यह बहुत ज्यादा अच्छा केल रहा था अच्छा क्यों सब निकालता है नीचे पहलों जाते हैं नाइंट टेल्स का मदद करेंगे और यह एप सुल भाई चला दिये बहुत मस्त तीन मिनट में चला है अगर ज्यादा फार्म नहीं करेगा तो इसका अल्ट स्लोब्रो डिफेंडर यह समय बफ कभी नहीं लेना चाहिए हम बता रहें तुमको सिंपल चीज़ है यह सब फार्दू चीज़ है चलो यहाँ पर देखते हैं डेल फोक्स को डेल फोक्स को लेना स्टार्ट करेंगे लगए एक स्पीड लगा के भाग रहा और यह बंदा ग क्योंकि कोई को इनुब्रे लोग मालूम नहीं रहता है टाइम नहीं पड़े पाते हैं लेकि नीचे में देखता हो भाय नीचे में पूछ कर रहा है नीचे में डिफेंड कर ले थोड़ा देर बस डिफेंड कर ले मैं संभाल लूंगा मैं आगे आया और यहाँ पर लेले यह लोंग वाइप हो जाएगा इजी मेरा टीमेट लोंग अल्ट थोड़ा अच्छा समय में चला दिया रहा बसे दो बंदा का अल्ट तो नहीं दिख रहा है मुझे मेरे को ही अल्ट चलाना पड़ेगा यह एपसुल भी गया है यहां पर उसके बाद यह को डेलफोक्स केमे कहले है और यहां पर क्याहें देमेज्ड दिया हो और यहां यह क्लिफी यह फैल वाई इसनोर लस नहीं है लेकिन हम इसको बार बार ब्लोक मिलते रहता है यहां फर यह बच्छना वैलोे बात नहीं चलब बहुत ऐसे यहाँ पर मेल्ट करना तो स्टार्ट कर रहा हम यहाँ पर वेट करता है कि कोई भी कोई सी और कुरिसी पोकिम होना उसको हम पकड़ लिए उसके बाद भाई यह मरे उपर चला के कोई फायदा नहीं है यहां पर Cliffyable में मरेगा और Cliffyable भी चला गया ग्रेविटी मेरे कोई चीज में डिफ नहीं देशा कोई भी मेरे पास डेस्वाला मुव भी नहीं है कि वो मेरे ग्रेविटी से मूव को रोकेगा इसलिए कोई फायदा नहीं को चला के और यहां पर क्या ही वाइप कर रहा है यहां पर डेलफोक्स बच गया वैसे मेरे शील तोड़ दिया है लेकिन यहां पर इसको मारता हूं अब डालने इसी पड़ जाएगा मेरे शील तोड़के कोई फायदा नहीं हो बेचारे लों को अब चलो देखते हैं मेरे शोड आ रहा है शोड के पास भी पचास होगा अब मैं जा सकता वापस लेकिन मैं सुचा भाई अल्टीमेट लाता हूं उसके बाद फिर से फाइट करूंगा वह ज्यादा अच्छा है क्योंकि डिफंड करने क्ली कलिए लोगोर लगता है यह बडाल डालके कुछ करने पाएगा यहाँ पर केंपर क्लिफ ये और भी जादा डैमेज कर सकता था बट कोई बात नहीं यह वेनस ओर का अच्छा मैस था है सो मैं सोचराई से डालूंगा तो कैसे लोगों को कैसा लग रहा है वेनस कॉमेंट्स पर बता अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब करना मत कुला तो सी यूगाइज इन नेक्स सलेई साराइज से लग बात ध crit. और बता है सुनगर और बता है सब कर दो कि यूगाइज?